साथियों, आज जब दुनिया में सामाजिक सुधारों की बात होती है, प्रगतिशिल्टा की बात होती है, तो माना जाता है कि सुधार जड़ों से दूर जाकर ही होगा, लेकिन जब हम रामानुजय चारे जी को देखते हैं, तो हमें एहसास होता है कि प्रगतिशिल्टा और प्राचिन्ता में कोई विरोद नहीं है, ये जरूरी नहीं है कि सुधार के लिए अपनी जड़ों से दूर जाना पड़े, बलकि जरूरी ये है कि हम अपनी असली जड़ों से जूड़े, अपनी वास्तविक सक्ती से परिचित हो, आज से एक हजार साल पहले तो रूडियों का दबाव, अंदविश्वास का दबाव, कल्पना के बहार कितना जादा रहा होगा, लेकिन रामानुजा चारे जी ने समाज में सुधार के लिए समाज को भारत के असली विचार से परिचित करवाया, उन्होंने दलीतों, पिछणों को गले लगाया, उस समय जिन जातियों को लेकर कुछ और भावना थी, उन्होंने विशेश सम्मान दिया, यादवगीरी पर उन्होंने नारायन मंदीर बनवाया, जिसमें दलीतों को दर्शन पूजन का अधिकार दिया, रामानुजाचारे जी ने बताया, कि धर्म कहता है, न जाती ही, न जाती ही कारणम, लोके गुणाहां कल्यान हे तवा, अर्थात, संसार में जाती से नहीं, गुणों से कल्यान होता है, रामानुजाचारे जी के गुरू, स्री महापुर्ण जी ने, एक बार, दूसरी जाती के अपने एक मित्र का, अंतिम संस्कार किया था, उस समय, रामानुजाचारे जी ने लोगों को, भगवान स्री राम की याद दिलाई थी, उन्होंने कहा, कि अगर भगवान राम, अपने हाथों से, जटाईू का अंतिम संस्कार कर सकते हैं, तो फिर बेदभाव वाली सोज का अधार, धर्म कैसे हो सकता है, ये अपने आप में, बहुत बड़ा संदेश है,